Hello students, this is Aditya Gaur. आज म्यूज़िक में हम Raag Bageshri जो ट्वेल्थ में, जो ट्वेल्थ के कोर्स में दूसरा राग है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज Raag Bageshri का हम परिचय याद करेंगे सबसे पहले। तो परिचय में हमने आपको बताया था कि कुछ हेडिंग्स होती हैं, मुख्य बिंदुएँ होती हैं, जैसे थाट, स्वर, जाति, वादी स्वर, संवादी स्वर, गायन समय, फिर उसका आरोह, अवरोह और पकड़। तो इन सब के बारे में, इन सब हेडिंग्स के बारे में हमने जो एक्सप्लेनेशन था, इससे पहले जो राग हमने सिखाया था, राग भैरव, उसमें आपको बता दिया था। तो Raag Bageshri का जो थाट है वह काफ़ी है। इसका मतलब कि Raag Bageshri काफ़ी थाट से उत्पन्न हुआ है। इस राग का जो जन्म हुआ है वो काफ़ी थाट से हुआ है। इसका जन्मदाता थाट काफ़ी है। और थाट काफ़ी की क्या पहचान है कि इसमें गा और नी ये दो स्वर कोमल प्रयोग होते हैं। कोमल स्वर आपको बताया है कि जिन स्वरों के नीचे रेखा अंकित की जाती है उन्हें कोमल स्वर कहते हैं, और कोमल स्वर की आवाज़ उनके शुद्ध स्वरों से थोड़ी नीची होती है। तो इस राग का थाट क्या है? काफ़ी। तो काफ़ी में गानी कोमल है, इसीलिए इस राग के जो स्वर हैं उसमें भी गा और नी स्वर कोमल प्रयोग होंगे और बाकी सब स्वर शुद्ध होंगे। तो इसमें दो विकृत स्वर प्रयोग हो गए, गा और नी कोमल, बाकी सब स्वर शुद्ध होते हैं इसमें। क्योंकि थाट काफी में गा नी कोमल है, इसलिए राग में भी गा और नी स्वर कोमल होगा। इसके बाद है इसकी जाति। तो जाति आपको बताया था कि राग में, जिन राग में पांच स्वर होते हैं उन्हें हम औढव कहते हैं, जिन राग में छह स्वर होते हैं उसे षाडव कहते हैं, और सात स्वरों के राग को हम संपूर्ण जाति कहते हैं। तो इस राग की जो जाति है वह है औढव संपूर्ण। इसका मतलब क्या हुआ कि आरोह में औढव का मतलब हुआ पांच और संपूर्ण का मतलब हुआ सात। तो आरोह में तो पांच स्वर प्रयोग हो रहे हैं, लेकिन अवरोह में सभी सात स्वर प्रयोग होंगे। अब यहाँ औढव में पांच स्वर प्रयोग हो रहे हैं, इसका मतलब सात, सात में से पांच आपने यूज किए तो दो स्वर बचे, तो दो स्वर यहाँ वर्जित हो जाएंगे आरोह में। वर्जित का अर्थ है जो स्वर राग में प्रयोग नहीं किए जाएंगे। तो जब औढव आपकी, जब आरोह की जो जाति है औढव है, तो आपके दो स्वर वर्जित हो गए। तो कौन-कौन से वो दो स्वर हैं? रे और पा। तो रे और पा स्वर आरोह में प्रयोग नहीं किए जाएंगे। रे और पा स्वर का प्रयोग आरोह में वर्जित है। तो रे और पा को छोड़कर बाकी सब स्वर आपके आरोह में प्रयोग होंगे और अवरोह में बाकी आपके सभी सात स्वर प्रयोग होंगे। तो इसलिए इस राग की जाति क्या हो गई? औढव संपूर्ण।
इसके बाद इसका जो मुख्य स्वर है, जो प्रमुख स्वर है, जो प्रधान स्वर है, यानी कि वादी स्वर, वह म है। आपको पता है कि जिस स्वर का हम राग में सबसे अधिक प्रयोग करते हैं, सबसे देर तक उसको गाते हैं, वह वादी स्वर कहलाता है। तो इस राग का वादी स्वर यानी कि बागेश्वरी राग का वादी स्वर है म, और बागेश्वरी राग का संवादी स्वर है सा। तो वादी स्वर को हम राजा कहते हैं और संवादी स्वर को हम मंत्री कहते हैं। यानी कि वादी से तो कम प्रयोग होगा लेकिन अन्य स्वरों से अधिक प्रयोग होगा, उसे हम संवादी स्वर कहते हैं। तो वादी स्वर है इसका म और संवादी स्वर है इसका सा। तो सबसे अधिक स्वर प्रयोग होगा म, और मा से कम लेकिन अन्य स्वरों से अधिक प्रयोग होगा सा। इसके बाद आता है इसका गायन समय। तो Raag Bageshri का जो गायन समय है वह रात का दूसरा प्रहर है, यानी कि रात के दूसरे प्रहर में इस राग को गाया जाता है। तो यह सबसे अच्छा, सबसे अधिक जो है अच्छा जो लगता है वो रात के दूसरे प्रहर में लगता है। गा हम कभी भी सकते हैं। ये आगे आपका एक टॉपिक आएगा जिसमें हम समय सिद्धांत के बारे में पढ़ाएंगे कि रागों को कैसे समय के में बा, बांटा जाता है। तो हम किसी भी राग को किसी भी समय गा सकते हैं, लेकिन जो उसका समय जो होगा, उसका जो निश्चित समय होगा, उसमें वो सबसे अधिक अच्छा लगेगा गाने में और सुनने में भी। तो इस राग का यानी कि Raag Bageshri का गायन समय है रात का दूसरा प्रहर। इसके बाद आता है इसका आरोह अवरोह। तो यहाँ पे हमने आपको जाति में बताया था कि जाति इसकी औढ़व संपूर्ण है, यानी औढ़व आरोह में पांच स्वर हैं, संपूर्ण यानी कि अवरोह में सात स्वर हैं। तो आरोह में रे और पा वर्जित हैं, रे और पा को छोड़कर बाकी सारे स्वर आप लिख लेंगे, सा, ग, म, ध, नी, सा। देखिए इसमें रे और पा स्वर नहीं है, रे और पा को छोड़कर हमने बाकी सारे स्वर लिख लिए। अब सा को दोबारा से हम अलग से काउंट नहीं करेंगे, ये सा और ये सा एक ही काउंट, एक ही आपका कहलाएगा, इसको एक ही बार काउंट करेंगे। तो one two three four five, तो आरोह में कितने स्वर हैं? पांच स्वर हैं, इसलिए आरोह की जाति क्या हो गई? औढ़व। तो रे और पा को छोड़कर बाकी सारे स्वर हमने यहाँ पे लिख लिए, सा, गा, मा, धा, नी, सा। अब गा और नी को हमने कोमल कर दिया क्योंकि Raag Bageshri में गा और नी स्वर कोमल होता है। इसके बाद हमने लिखा इसका अवरोह। तो अवरोह में संपूर्ण जाति है, तो अवरोह में सारे के सारे स्वर यानी कि सात स्वर आपके लिखे जाएंगे। तो सा, नी, धा, पा, मा, गा, रे, सा, सारे स्वर आपके आ गए। तो नी और गा आपका कोमल हो गया। इसकी पकड़ यानी कि जिन स्वरों से हमें ये पहचान होती है कि यह कौन सा राग गाया जा रहा है, उसे हम पकड़ कहते हैं। तो इसकी पकड़ है ध, नी, सा, म, म, प, ध, ग, म, ग, रे, सा, ये इसकी पकड़ है।
जिन स्वरों के नीचे बिंदी आती है वह मंद्र सप्तक के स्वर होते हैं। तो इन, इस धा की आवाज़ इस वाले धा से दोगुनी नीची होगी और इस नी की आवाज़ शुद्ध जो हमारा मध्य मध्य सप्तक का जो नी है उससे दोगुनी नीचे होगी। तो ये दोनों स्वर दोगुनी नीची आवाज़ में गाए जाएँगे, बाकी सारे स्वर मध्य आवाज़ में गाए जाएँगे। तो इसकी पकड़ है धा नी सा मा मा प धा गा मा गा रे सा। तो आप आज जो है इस राग के परिचय को याद कीजिए अच्छे से। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आरोह अवरोह पकड़ और इसकी तान, उनको गाना सीखेंगे। तो आज की क्लास अभी यहीं फिनिश होती है। Thank you.